नमस्कार दोस्तों, allinone में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ गुजरात प्रांत में रहने वाले दो ब्राह्मण भाइयों का प्रकरण, जिनका नाम था jiva aur datta. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें।
एक समय की बात है, गुजरात के अंदर एक भरूच शहर है। भरूच शहर में आज से लगभग 550 वर्ष पहले एक शुक्ल तीर्थ नाम का गांव बसा हुआ था। उसमें 30-40 घर थे। उस गांव में jiva aur datta नाम के दो ब्राह्मण भाई रहा करते थे। उन्होंने संतों के सत्संग सुने। वे संत कहा करते कि पूरे संत के बिना जीव उद्धार नहीं होगा। इन अधूरे गुरुओं के चक्कर में मनुष्य शरीर बर्बाद हो जाएगा। फिर न जाने कब और कौन से युग में मानव शरीर प्राप्त होगा। तब तक यह प्राणी चौरासी के चक्कर काटता रहेगा। इसको ऐसे ही गंवा देना यह कोई समझदारी नहीं है। अब उन दोनों भाइयों ने फैसला किया कि बात तो ज्यों की त्यों है कि यह मनुष्य शरीर का मिलना कोई बार बार नहीं होता। यदि इससे सद्भक्ति नहीं हुई तो इसकी कोई कीमत नहीं है, मिट्टी का मिट्टी है। उन्होंने पहले किसी संत से उपदेश ले रखा था, परंतु जब सुना कि पूरे संत के बिना जीव उद्धार नहीं है तो उन्होंने सोचा कि हम पूरे संत से उपदेश लेंगे। अब पूरे संत की क्या पहचान हो? जहाँ भी जाते हैं सभी संत अच्छी बातें बताते हैं, परमात्मा की महिमा गाते हैं, हमें तो बहुत प्रिय लगते हैं। हमें पता ही नहीं लगता कि इनमें अधूरा कौन है और पूरा कौन। उन्होंने सोचा क्या फैसला करें। अपने आप ही मन में फैसला लेते हैं। एक सूखे वृक्ष की टहनी जो बिल्कुल सूख कर जलने योग्य हो चुकी थी, उसको अपने आंगन में जैसे पौधा लगाते हैं ऐसे लगा दिया और फैसला किया कि इसमें सभी महापुरुषों के चरण धोकर उनका चरणामृत डालेंगे।
जिसके चरणामृत से ये टहनी हरी हो जाएगी, हम उसे पूर्ण संत मानकर उपदेश ले लेंगे।
और समर्पण कर देंगे, अन्यथा नाम नहीं लेंगे। जिन महापुरुषों के बड़े बड़े आश्रम बने हुए थे उनके पास गए, उनको घर पर पधारने की प्रार्थना की। कुछ महापुरुष उनके घर पर आए, उनकी सेवा की, भोजन करवाया और चरण धोकर चरणामृत को उस सूखी टहनी में डाल दिया। जो गरीब के घर पर नहीं जा सकते थे उनके चरण धोकर चरणामृत घर पर ले आए और सूखी हुई टहनी में डाल दिया, परंतु वह टहनी हरी न होकर गलनी शुरू हो गई। उन्होंने लगभग एक वर्ष तक यह तरीका अपनाया, परंतु कोई भी संत ऐसा नहीं मिला जिसके चरणामृत से वह टहनी हरी हो जाए। फिर दोनों भाई बैठकर कहते हैं कि हे प्रभु, हम प्राणियों को मनुष्य शरीर भी मिला, परंतु ऐसे समय में मिला कि कोई पूर्ण संत नहीं है। हे दाता, इससे अच्छा तो हमारे शरीर का अंत कर दो, बाकी का जो हमारा मनुष्य शरीर का समय है कभी ऐसे समय में देना जब कोई पूर्ण संत पृथ्वी पर आया हो, नहीं तो इस मिट्टी का कुछ नहीं बनेगा। प्रार्थना करते थे और रोते थे, विलाप करते रहते थे। कई महीने ऐसे बीत गए। अब वह दीन दयाल अंतर्यामी सतगुरु कबीर परमेश्वर भक्त आत्माओं की तड़फ को देखकर वहाँ शुक्ल तीर्थ पर पहुँच गए। जीवा और दत्ता के मकान के सामने से निकले। जीवा बाहर खड़ा था। जीवा ने देखा कि इतनी प्यारी सूरत और देखते ही आनंद हो रहा है। जब परमेश्वर उनके सामने से निकले तो जीवा के रोम रोम में आनंद हुआ। इतने में कबीर साहिब आगे चले गए। जीवा अपने भाई से बोला कि दत्ता एक महात्मा आया हुआ है।
क्या कारण है यह पता नहीं, किसी के घर जा रहा होगा। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। आपकी आज्ञा हो तो उसको अपने घर पर बुला लूँ। दत्ता बोला कि जीवा, वैसे तो आपकी इच्छा है, लेकिन मेरी इच्छा नहीं बन रही, क्योंकि अब पृथ्वी पर संत नहीं रहे। इनसे भी यह टहनी हरी नहीं होगी और फिर हमें रोना पड़ेगा। इस भूली हुई वस्तु को दोबारा याद न दिला। जीवा बोला कि देख लो जी, जैसी आपकी इच्छा, परंतु मेरी तो बहुत प्रबल इच्छा बन रही है कि एक बार अपने घर बुला लाऊं, यदि आपका हुक्म हो तो बुला लाऊं। दत्ता ने कहा कि मैं आपकी आत्मा को क्यों दुख दूं, जब आपकी श्रद्धा बनी है तो संत आ जाएं तो अच्छी ही बात है। इतनी देर में कबीर साहिब फिर वापस आ जाते हैं, जैसे किसी का घर ढूंढ रहे हों। जिसकी सच्ची श्रद्धा परमेश्वर में लग जाती है, उनको शरण में लेने के लिए परमात्मा न जाने क्या कारण बना दे, स्वयं प्रकट हो जाएं या फिर अपना संत भेज दें। जब जीवा के मकान के पास आए तो जीवा दंडवत प्रणाम करके बहुत मृदु भाषा में बोला कि हे परवरदिगार, दास की झोपड़ी साथ में ही है, एक बार पग फेरा कीजिए, चरण रखिए दाता। कबीर साहिब तो उसी उद्देश्य से आए थे, अपना उद्देश्य पूरा करना था। अंदर प्रवेश कर गए। साहिब के लिए बैठना दे दिया। कबीर साहिब बैठ गए। दत्ता बोला कि जीवा संतों का चरणामृत बनाएंगे।
चरण धोएंगे। कबीर परमेश्वर के चरण धोए। दत्ता बोला कि जीवा संतों के चरणामृत को या तो पान कर लेना चाहिए या फिर किसी पौधे में डाल देना चाहिए। ऐसे वैसे गली में मत फेंकना। जीवा ने वह पात्र उठाया और चरणामृत को सूखी टहनी में डाल दिया। वह सूखी टहनी चरणामृत डालते डालते हरी हो गई और उस पर कोपल फूट आई। अब जीवा की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। अपने भाई दत्ता को कहा कि भैया जल्दी दौड़कर आओ, जिसकी तलाश थी वे आज स्वयं आ गए हैं। अब दोनों भाई देखकर बहुत प्रसन्न हुए। विनय की कि हे परमेश्वर, आज तक कहाँ छुपे थे। दोनों एक एक पैर पकड़कर खूब फूट फूट कर रोने लगे। कहने लगी कि हे दाता, आप पहले क्यों नहीं आए? कबीर साहिब बोले कि मैं पहले भी आ जाता, परंतु तुम्हारा भरम नहीं मिटता। तुम सोचते कि एक महात्मा और हैं, शायद वह इनसे भी बड़ा होगा। मेरे आते ही ये कार्य तो तुम्हारा हो जाता, परंतु फिर तुम्हारे मन में शंका रह जाती कि एक महात्मा और हैं जो बहुत बड़े मंडलेश्वर हैं, और तू वहाँ भी जाता। फिर क्या होता है कि गुरु को तजे भजे जो आना, ता पशुआ को फोकट ज्ञाना। जब पूर्ण संत मिल जाएं तो फिर आन संत में आपकी श्रद्धा गुरु के तुल्य नहीं रहनी चाहिए। आदर अवश्य करें। जैसे पतिव्रता अपने पति से विशेष प्यार करती है, परंतु अपने जेठ जेठानी, देवर देवरानी, रिश्तेदारों का, आए हुए अतिथि का बहुत आदर करती है। ऐसे हमने सब संतों व भक्तों का आदर करना है, लेकिन जो आदर अपने गुरु का करते हैं ऐसे नहीं करना। पतिव्रता अपने पति को जो प्यार दे सकती है और किसी को नहीं दे सकती। ऐसे कबीर साहिब जीवा दत्ता को समझा रहे हैं। फिर जीवा और दत्ता बोले कि प्रभु दासों का कल्याण करो। तब कबीर साहिब ने कहा, उपदेश लो। तब साहिब के चरणों में लगकर jiva aur datta दोनों भाइयों की मुक्ति हुई।